Hello everyone, welcome to Babu Silai center. इस वीडियो में हम bucram पे गोल गले की कटिंग करना सीखेंगे। एकदम परफेक्ट round neck हम कैसे कटिंग करें। काफ़ी बिगनर्स को इसमें प्रॉब्लम होती है और उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो के बाद आप round neck काटना अच्छे से सीख जाएंगे, आपको गोल गला काटने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो उसके लिए देखिए, ये मैंने bucram लिया है। ये bucram इस तरफ से साढ़े सात इंच और दूसरी तरफ से भी साढ़े सात इंच है, मतलब साढ़े सात बाय साढ़े सात का मैंने ये पीस लिया है। अब पॉइंट ये आता है कि गोल गला काटने के लिए क्या साढ़े सात बाय साढ़े सात इंच का ही पीस होना चाहिए? तो नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मैंने अपने गले की लंबाई और चौड़ाई का पहले आइडिया लिया है कि मुझे गला कितना चौड़ा रखना है, कितना लंबा रखना है, उस अकॉर्डिंग मैंने ये पीस ले लिया है। तो वो मैंने आपको समझाने के लिए लिया है। अदरवाइज़ इतना बड़ा bucram का पीस होता है, आधा मीटर या एक मीटर जितना bucram भी आप लेते हैं, इस तरीके से पीस कट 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 कर करके आप थोड़े ना गला काटेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। ये बस आपको समझाने के लिए ये साढ़े सात बाय साढ़े सात इंच का मैंने एक bucram का पीस ले लिया है। आप बड़ा पीस भी लेके अपने bucram को बिछा के गला काट सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। अब देखिए, इस तरफ से ये हमारी मान लीजिए लंबाई है और इस तरफ से ये चौड़ाई है, ठीक है। तो क्योंकि साढ़े सात बाय साढ़े सात का पीस है ना, तो मैंने दोनों में से किसी को भी लंबाई या चौड़ाई मान लिया। लेकिन आप लंबाई वाली साइड से bucram को फोल्ड करेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमने फोल्ड कर लिया है। अब ये हमारे गले की लंबाई होगी और ये चौड़ाई। तो इस तरफ से हम पहले गले की चौड़ाई ले लेते हैं। तो गले की चौड़ाई मैं यहाँ पे तीन इंच ले रही हूँ जैसे, और इतना ही तीन इंच फिर मैं नीचे की तरफ भी निशान लगा लूँगी और एकदम सीधी लाइन लगाएंगे। देखिए, गलती यहीं पे होती है। आ, कोशिश कीजिए कि आप मोटे चौक का या मार्कर का यूज़ मत कीजिए, किसी पेंसिल या पेन का यूज़ कीजिए। ये लाइन एकदम स्ट्रेट होना, सीधी होना ज़रूरी है। आ, जब हम स्टार्टर होते हैं ना, बिगनर होते हैं, तो क्या होता है, आ, लाइन मोटी लग जाती है और सीज़र चलाते वक्त, कैंची चलाते वक्त हमें पता नहीं चलता है कि वो मोटी लाइन पे, खुद सोचिए ना कि एकदम मोटी लाइन लगी, अब हम कैंची चलाए कहाँ, तो वो कैंची कभी इधर जाती है कभी उधर। ऐसे भी ना गले का एकदम परफेक्ट राउंड नहीं बन पाता। और पेंसिल या पेन का यूज़ करने से एकदम पतली लाइन आती है और हमें पता होता है कि सीज़र एकदम इसी लाइन पे चलानी है। तो इस पतली लाइन पे जब आप एग्जैक्ट सीज़र चलाएंगे तो आपका गला सही बैठेगा। अब हम गले की लंबाई लेते हैं। तो गले की लंबाई जब हम bucram पे कटिंग करते हैं तो हमेशा आधा इंच बढ़ा के लेना चाहिए। जैसे मेरे गले की लंबाई यहाँ पे छः इंच है तो मैं आधा इंच बढ़ा के लूँगी, क्योंकि आधा इंच ऊपर से bucram सिलने में चला जाता है। तो साढ़े छः इंच पे निशान लगा के ये दूसरी तरफ भी हम निशान लगाएंगे। देखिए, जैसे ये वाली लाइन एकदम स्ट्रेट होनी ज़रूरी है, उसी तरीके से ये वाली लाइन भी एकदम स्ट्रेट होनी ज़रूरी है। और देखिए, ये वाला निशान एक तो ये वाला निशान और इसके एग्जैक्ट दूसरी तरफ एकदम सीधे में ये वाला निशान लगाने से क्या होता है कि जब इन दोनों निशानों को मिलाते हैं तो हमारी लाइन एकदम सीधी लगती है। ये देखिए, ये लाइन ऐसे या ऐसे, मतलब ऊपर या नीचे नहीं होनी चाहिए, एकदम सीधी होनी चाहिए, तभी round neck एकदम परफेक्ट बैठेगा। अब देखिए तीन इंच चौड़े गले पे हमने गले की चौड़ाई तीन इंच लिया ना, तो उस हिसाब से पौने एक इंच, देखिए इतना इतना हम निशान लगा लेंगे यहाँ पे, इतना एरिया ये एकदम स्ट्रेट ही रहेगा। अब देखिए इस कॉर्नर से, इस कॉर्नर से हम सवा एक इंच पे एक निशान लगाएंगे, एक इंच से दो पॉइंट ज़्यादा। ये निशान आप तीन इंच चौड़ाई वाले गले पे ही लगाएंगे। तीन इंच चौड़ाई के गले की बात कर रही हूँ, अगर आप तीन इंच चौड़ा रखते हैं तब। तो इस तरीके से इन निशानों को मिला के हम गोलाई दे सकते हैं और ये गोलाई एकदम परफेक्ट आएगी। अगर हम नाप के देखें तो देखिए ढाई इंच यहाँ से और ढाई इंच यहाँ ऊपर से एकदम सही बैठेगा ये गला आपका गोल। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। कटिंग एकदम आराम से कीजिए। सीज़र की खासकर जब जो टिप होती है उसको यूज़ कीजिए। देखिए सीज़र की आगे की टिप खासकर जब हम गोलाई की कटिंग करते हैं ना तब। और इस तरीके से ये देखिए ये कट गया। ये देखिए एकदम राउंड शेप आया है। खैर ये हमारा गला नहीं है, इससे बस हम एक आइडिया ले सकते हैं कि हमारा गला कटा कैसा है। अब देखिए पौने एक इंच, ये देखिए आधे इंच से थोड़ा सा ज़्यादा, ये एक एवरेज साइज़ है। आप इससे थोड़ा सा ज़्यादा मतलब इससे कम या थोड़ा सा ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन ये एक एवरेज साइज़ है। इतनी चौड़ी बुकरम अच्छी लगती है। चौड़ी बुकरम, मैं गले की चौड़ाई की बात नहीं कर रही हूँ, मैं बुकरम की चौड़ाई की बात कर रही हूँ। तो इस तरीके से हम निशान लगाते जाएंगे ऊपर तक गोलाई में। ये हो गया। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए ये दूसरी कटिंग भी कई बार हम सोचते हैं कि गला तो कट गया, ये तो कैसे भी काट दो, लेकिन नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये कटिंग भी आपकी एकदम सही होनी चाहिए। ये देखिए बुकरम को हाथ में उठा के, नीचे रख के नहीं, हाथ में उठा के इस तरीके से एकदम बराबर करते हुए और फिर हम इस निशान पे कैंची चलाएंगे। और अगर आपको शुरू में दिक्कत होती है तो दूर दूर नहीं, इन निशानों को अच्छे से मिला लेंगे और फिर कैंची चलाइएगा। ये देखिए एकदम बराबर करते जाएंगे हम अपनी फिंगर से और एकदम बराबर करके ये बुकरम को काटेंगे। एकदम बराबर बुकरम काटने से जब आप कुर्ती के साथ इस बुकरम को अटैच करोगे ना तो आपका गला एकदम सेंटर में और एकदम सही आएगा। और हाँ, नेक्स्ट वीडियो में हम इसी बुकरम को कुर्ती पे लगाना सीखेंगे। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ जाके आप देख देख सकते हैं। और ये जो आई बटन है साइड में, इस पर भी क्लिक करेंगे तो वीडियो आपको मिल जाएगी। वीडियो ज़्यादा बड़ी हो गई, कभी कभी मुझे लगता है कि मैं ज़्यादा ही डीपली चली जाती हूँ, इतना डीपली जाके नहीं ज़रूरत है समझाने की, लेकिन मुझे नहीं पता कि कितना समझाने की ज़रूरत है कितना नहीं। तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि इतना डीपली जाऊं या फिर शॉर्ट वीडियो बनाऊं। अच्छी लगी हो वीडियो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कोई कमी दिखे तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thank you and bye bye.